नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में आए आज बिहार के 15 बड़ी खबरों को जानते हैं तो फटाफट से सभी कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जीले में रहते हैं और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें और अपने तरब से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें सबसे पहली कबर पटना में आज से पहली के तरह खोल जाएंगे जू और सभी पार्क लेकिन इन लोगों को नहीं मिलेगी एंट्री आये जानते हैं इसके बारे में तो सबसे पहले आपको बता दे कि सहर के इको पार्क समेत सभी 72 पार्क सनिवार से पूरी तरह खोल जाएंगे पार्क अब तक दो सिप्ट में आंसिक रूप से खोल रहे थे अब पूरी तरह सुबद साड़े पांच से साम साथ बजे तक खोलेंगे जो लोग मौर्निंग वाक्त हैं उनकी इंट्री साड़े पांच से साड़े आठ बजे तक और आम दर्सकों के लिए नो से साम साथ बजे तक होगी पार्क में दर्सकों को बोटिंग और एडवेंचर जोले का आनन्द मिलेगा ओपें जिम भी कर सकेंगे लेकिन केंटीन की स उदी दा नहीं मिलेगे कोरोना संगट के इस काल में पार्क आने वाले दर्सकों को कुछ नियौमों का पालन करना होगा तभी परवेस मिलेगा गेट पर थरमल स्केंणिंग करानी होगी और मास्क लगाना अनिवार होगा सर्दि खासी और जुकाम वालों को एंट्री नहीं एक हजार चोवन लोग कोरोना पोजिटिव मिले हैं इसके साथ ही राज जिम में कोरोना संक्रमित की संग्या बढ़कर 2,11,443 हो गई है बिहार में फिलाल 11,971 कोरोना के एक्टिव मरीज है लेकिन वहीं अगर राज़ानी पटना में बात करे तो पटना में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले राज़ी है राज़ानी पटना में एक बार फिर से सबसे ज़्यादा 249 नए मामले सामने आये हैं आपको बता दी के राज़ में पिछले 24 गंटों में कोरोना से 8 लोगों की जान चली गई है इसके साथ ही राज़ में कोरोना से मरने वालों की कूल आकड़ा 1034 तक पहुँच गया है बिहार में लोगों के लिए खुशी की बात यह है कि महज 24 गंटों के भीतर 1244 लोग कोरोना से स्वस्थ हुए है बिहार विदंसवा चुना में सत्तादारे दल का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा अब तक जडियों के नेता जदातर निसाने पर होते थे लेकिन अब भारतिय जनता पार्टी के भी नेता आम जनता कोई नाराजगी का सामना कर रहे हैं बिहार के मुझपरपूर जिले में बिजेपी के उमिद्वार की खिलाब लोगों का गुस्सा देखने को मिला भाजपा उमिद्वार के परचार गाड़ी से पियम मोदी और भाजपा के राष्टिय अजदक जेपी नडड़ा की तस्वीरे फाड़ी गई है आपको बदा दे कि मामला मुझपर पूर जिले के कोड़नी विदानसबा चेतर का है जहां NDA समर्तित बिजेपी केदार प्रसाद गुपता को लेकर लोगों में खासा नाराजगी है केदार प्रसाद गुपता इस सीट से भाजपा की विधायक भी है पिप बड़ी खबर सिववर विदानसबा से चुनाव लड़ रहे सिरे नारायन सिंग की सनिवार को गोली मार कर हैट्ता कर दी गई सिरे नारायन सिंग जनता दल राष्ट्यवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे आरोपियों ने सिरे नारायन को तब गोली मारी जब वे चुना परचार कर रहे थे पूलिस ने तीन लोगों को गिरवतार भी किया है बताया जा रहा है कि सिरे नारायन पुरनिया इलाके के हतसार में परचार के लिए निगले थे इसी दोरान समर्थक बनकर काफिले में चल रहे बाएक पर सवार दो लोगों ने उन पर गोल हैं स्वास खराब होने के बाद उन्होंने अपनी कोवेट जाच कराई जिसमें उनकी रिपोर्ट पोजिटिव आई है इस बात के जानकारी उन्होंने खुद ट्विट करके दी है उन्होंने कहा कि लोगडाउन लगने के बाद से मैं लगातार काम कर रहा था अभी तक सभी चीजे सही चल रहे थे लेकिन अब लगता है कि जैसे भगवान चाहते हैं कि कुछ दिन अपने काम से आराम ले लो कोविड पोजिटिव होने के बाद मैं आइसेलेट हो रहा हूँ डाक्टरों की सला पर दवाया ले रहा हूँ और अपना इलाज करवा रहा हूँ बिहार भाजपा ने सनिवार को फिर से अपने आठ नेताओं पर कारवाई की है इन सभी को पार्टी विरोधी गतिविदियों में सामिल होने के आरोप में छोज साल के लिए निसकासित कर दिया गिया है आए जानते हैं वे आठ नेताओं के नाम जिजे निसकासित किया गिया ह तो सबसे पहले विजै प्रसाद गुपता जो पूर्व विधायक सुगोली के हैं, अजै कुमार सिंग विधायक अरक्सूल के हैं, प्रदीब दास पूर्व विधायक कस्पा से हैं, रागव सरन पांडे विधायक वगवा से हैं, विभास चंद्र चोधरी पूर्व विधायक बरारी कटिहार से हैं विस्व मोहन कुमार पूर्व सांसत सुपोल से किसुर कुमार मुन्ना पूर्व विदायक सुपोल से और अंत में राकेस ओजा साह पूर्व सा सयोजक किड़ा प्रकुट से बिहार के मुमिक मंत्री नितिस कुमार को एक वरफिस से अपनी चुनावी सवा में विरोत का सामना करना पड़ा कल वे बेगु सराय के लेगणा में एक चुनावी सवा को सम्मोधित कर रहे थे सम्मोधित करते हैं वे कहा कि तुम लोग वोट मत देना उन्होंने कहा कि तुम 15-20 लोग हो जो विरोत कर रहे हो देख लो यहाँ पर हजारों आदमी हैं जिसके लिए हंगामा कर रहे हो उनको यहाँ लोग ठीक कर देंगे को बता दे कि नितियस कुमार के साथ यहाँ पहले बार नहीं हो रहा इससे पहले जब वे 21 अक्टूबर को परसा में चुनावी सभा को समदित कर रहे थे तब भी वहाँ लालू यादब जिन्दाबाद के नारे लगे थी इसके जवाब में उन्होंने नारे लगा रहे लोगों से कहा चुप रही है आप जिस पार्टी से आये हैं उसका हाल बुरा होने वाला है बिहार बिदानसबा चुनाव 2020 के मद्दे नेजर भारतिय जंदब पार्टी के चुनावी घोसना पत्र में मुप्त कोविट टिके के वादे को लेकर बिपक्ची दलू द्वारा की जा रही है अलोचना के बीच वित मंत्री निर्मला सितारमन ने सनिवार को बड़ा बयान दिया है निर्मला सितारमन ने कहा कि यह गोसना बिल्कुल ठीक है और पार्टी इस बात की एलान कर सकती है कि वह सत्ता में आने पर क्या करना चाहती है वित मंत्री निर्मला सितारमन ने बिहार को बिहार बिदानसबा चुनाव के लिए भारतिय जंदब पार्टी का गोसना पत्र जारी किया था दस्तावेज में मुई की रूप से किये गए वादे में विजेपी के सत्ता में फिर आने पर बिहार के लोगों को मुफ्त में कोविट का टिकाल लगाया जाना भी सामिल है इस वादे को लेकर विपक्चित दलों ने भाजपा की अलोचना की थी और चुन सिवसेना ने अपने मुख पत्र सामना में कहा है कि बिहार को कोरोना वैक्सिन मिलनी चाहिए लेकिन बाकी राज पाकिस्तान में नहीं है बिहार चुना के मद्दे नजर भाजपा की घोसना पर सनिवार के संपाधिकिय में सिवसेना ने कहा कि बिहार को कोरोना का टिका मिलन चाहिए लेकिन अन्य राज पाकिस्तान में है बिहार में बिजीपी के फिरी वेक्सिन की चुनावी वादे की अलोचना करते हुए संपादकीय में पुछा गया कि क्या देश में गैर बिजेपी सासित राज्यों को अब रुसी राष्टपती वालमिदिपीर पूतीन से कुरो दो मैं तुम्हें वेक्सिन दोंगा राज़त ने सनिवार को घोसनपत्र जारी कर दिया है इसमें रोजगार क्रिसी उद्योग उची सिक्चा महिला ससक्तिकरन से लेकर इसमार्ड गाहों तक भी जोर दिया गिया है पाटी ने स्वय सहता समू पंचायती राज स्वास्त राज़त निता मनुज्जा ने कहा कि केविनेट की पहली बेटक में 10 लाक इवावों को 27 सरकारी नोकरी दी जाएगी राज़त ने सरकार बनने पर किसानों के सभी कर्ज माप करने की भी एलान किया है इसके अलावा गोसनपत में रोजगार और स्वा रोजगार में नियोज किया है कि सरकार बनने पर 10 लाक नोकरिया देंगे नियोक्तिया पहले से खाली पड़े पदों पर होगी साथ ही नई पद भी बनाये जाएंगे समीदा को खतम करके सभी कर्मचारियों को इस्ताई कर समान काम के बदले समान वेतन दिया जाएगा सभी विवागों में निजी पत्र जारिक करते ही तेजस्वी ने नितीस कुमार पर सिधा हमला बोला है रोजगार के मुद्दे पर उन्हें घेरते वे कहा कि नितीस कुमार ने तो 10 लाक नोकरिय पर ही अपने हाथ खड़े कर दिये थे कि कहां से देंगे तेजस्वी आदम ने अपने ट्विट में है और इसमें कोई संदे है तो अपने भासन में जरा एक बार पब्लिक से पूछ लिजिएगा जवाब मिल जाएगा अगर हमें मौका मिलता है तो हम सत्ता में आने के बाद दो साल के भीतर 30,000 सिनातक पास इवावों को नोकरिय देंगे कूल अगले पांच वर्सों में 40,000,000 नए रोजगार देने के लिए हम प्रतिबद है उक्त बाते जन अधिकार पार्टी के राष्टिय अज़च पप्पो यादव ने अपनी प्रतिगार सभा के दोरान लोगों को संबदित करते हुए कही आपको बता दे की प्रोग्रेसिव ड्रेमोक्रिटिव एलाइंस के सेन्योचक पप्पो यादव ने सनिवार को बकसर के ब्रामपूत्र विदानसवा में पर्मानन यादव के पक्च में चुनावी रेली की तो वहीं डुमराव विदानसवा में स्रीकांद यादव और रोतास के लिए चेनारी विदानसवा में हरेंद्र कुमार उर्प मुंगेरी पासवान के लिए जनता से वोट मांगा पपुयादव ने कहा कि इस बार बिहार में चुनाव बदलाव के लिए है पिछले तीस वरसों में दो निताओं ने मिलकर बिहार को बदहाली के राह पर ढखिल दिया है आज ना लोगों के जेब में पैसे है और ना ही कोई काम है बिहार बिधनसवा चुनाव में लोग जनसक्ती पार्टी के राष्टिय अज़्डग चिराग पासवान लगातार मुखमंतरी नितिस कुमार पर हमला बोल रहे हैं सनिवार सुबच चिराग पासवान ने बिहार में सराब बंद के मुद्दे पर सियम नितिस को निसाने पर लिया उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि सराब बंदी के नाम पर बिहारियों को तसकर बनाया जा रहा है बिहार के माताये बहने अपने को तसकर बनते नहीं दिखना चाहती है बिहार के मुखमंत्री के संग सभी मंत्रियों को पता है कि बिहार रोजगार के अबा में सराब तसकरी के तरब बढ़ रहा है लेकिन सब के सब को मानुसाप सुंग लिया है कॉंग्रेस के पूर्वराश्टी अध्यच राहूल गांदी ने बिजेपी पर हमला करते हुए कहा कि केंद्र में चो साल से नरेंदर मोदी की सरकार है और हम बिहार में 15 साल से नितिस कुमार सुत्ता में है दोनों ने बड़े सपने दिखाए लेकिन इवावों को रोजगार देने और स्वस्त सेवा दुरूस करने के लिए काम नहीं किया मोदी जी ने कहा कि 22 दिन में हम कोरोना को मिटा देंगे लेकिन थाली बजाने और मोबाइल की लाइट जलाने से कोरोना नहीं भागने वाला है कोरोना काल में मोदी ने यह नहीं सोचा कि बिहार के मैजरों को खाना पानी कैसी मिलेगा घर वापसी के लिए कोई संसाधन नहीं दिया पजान मंत्री हमें एक दो दिन दे देते तो लाखों कडोरों मैजरों को घर पहुजा दिया होता बिहार की जनता से होस्यार कोई नहीं है यह पुरा देश जनता है साथ ही उन्होंने लोगों से कहा कि मोदी सरकार ने कहा कि अपना पैसा बैंक में डालो लेकिन अडाने अमबानी को नहीं कहा आप इमानदार लोग हो आप कहीं खड़े हो जाओगे मोदी ने इन पैसों से बड़े उद्योग पती का रिन माप कर दिया है लेकिन मजदम और छोटी उद्योग की कमर तोड़ दिया राहूल ने कहा कि अब पियम 19 लाक इवाओं को रोजगार दने की बात कर रहे हैं लेकिन अब तक क्या कर रहे थे और अंत की बड़ी खबर बिहार के केंद्रिय चेन परसत की बिहार सवेमान पुलिस बडालियन में सिपाही पत की 454 रिक्तियों की भरतियों के लिए आयोजित लिकित परिच्छा का परिनाम जारी कर दिया गिया है CBSC बिहार पुलिस कॉंस्टेबल भरति 2020 का या रिजल्ट अपनाने अधारिक वेबसाइट cbsc.bihar.nic.in पर जारी किया गिया है बिहार पुलिस कॉंस्टेबल भरति की इस लिखित परिक्छा में 12,672 अभियरतों ने भाग लिया था जिसमें 9,915 अभियरतों ने नियोंतम योगता अंक हासिल करने में सफलता प्राप्तिक की है लेकिन भरति नियमा अनुसार सफल अभियरतों में से रिक्तियों के 5,279 अभियरतों को ही पीटी के लिए चुना गिया है तो इसे के साथ ये आज के समाचार में इतना ही डेली बिहार के बड़ी ख़बरों को जानने के लिए आप बिहारे मेडिया को जरूर सब्सक्राइब करें